भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पूरी दुनिया में अपनी सादगी के लिए मशहूर थे। कभी कभी जब कोई इंसान अपनी किसी एक खासियत के लिए मशहूर होता है तो हम उसकी बहुआयामी शख्सियत नहीं देख पाते। स्वतंत्रता सेनानी होने के साथ साथ राजेंद्र प्रसाद एक वकील भी थे। असहयोग आंदोलन के दिनों में उन्होंने वकालत छोड़ दी और देश हित में अंग्रेज़ी अखबार सर्चलाइट के लिए पत्रकारिता शुरू की। इसके बाद हिंदी साप्ताहिक अखबार देश की शुरुआत की। हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में स्थापित करने के लिए अभियान भी चलाया। ये शायद उनके स्वभाव में निहित उदारता और एक पत्रकार की सत्य तक पहुँचने की ललक ही रही होगी, जिसके चलते उन्होंने राष्ट्रपति बनने के बाद एक बड़ी खास इच्छा ज़ाहिर की। उनकी इच्छा थी कि कोई इंसान वेश्याओं से भेंट करे और उनके सुख दुख का हाल लिखे। पहले वो खुद ही ये काम करना चाहते थे, लेकिन राष्ट्रपति बनने के बाद वक्त कहाँ था। उन दिनों पत्रकार रुद्र नारायण शुक्ल ने प्रेस ट्रस्ट ऑफ़ इंडिया के एक संवाददाता को यह खबर दी कि राजेंद्र बाबू की इच्छा पूर्ति के लिए यह काम अमृतलाल नागर करेंगे। अमृतलाल नागर को खुद भी यह बात दैनिक अखबारों से ही मालूम चली। अमृतलाल नागर की रचनाओं की भारतीय साहित्य में एक खास जगह रही है, लेकिन यह काम एक बहुत ही दिलचस्प अनूठा सामाजिक सर्वेक्षण बनकर सामने आया। राजेंद्र बाबू की इच्छा से शुरू होकर एक शक्ल लेने वाली इस बेहद रोचक किताब का नाम है Ye Kothewaliyan. अमृतलाल नागर का घर लखनऊ में था। काम शुरू करते वक्त नागर जी को वेश्याओं के बारे में उतना ही पता था जितना लखनऊ में रहने वाले एक आम आदमी को। लेकिन उनकी शुरुआती अज्ञानता इस काम में रोड़ा बनने के बजाय इसकी खूबसूरती बन गई। इस किताब को एक सफ़र की शक्ल दे दी गई। शोध और निखर कर सामने आया। लेखक का झुकाव किसी एक तरफ़ नहीं रहा। यह निष्पक्षता उसके उपन्यासकार की लेखनी के साथ मिलकर सफ़र को और भी रोचक बनाती रही। यह सफ़र एक आम आदमी के नज़रिए से ही शुरू होता है, जिसमें धीरे धीरे लेखक अपने आरामदेह कमरे से बाहर निकलकर ज़मीन पर कदम रखता है। वेश्याओं के जीवन को करीब से देखता है। इस सफ़र में अगर खूबसूरत मंजर हैं तो कीचड़ भी, जिसमें कभी लेखक के कपड़े मैले होते हैं तो कभी कोई कंवल मिल जाता है।
नागर जी ने अपने बचपन और जवानी में वेश्याओं से जुड़ी कुछ बातें सुनी और देखी थीं। किताब की शुरुआत वो यहीं से करते हैं। जैसे एक ऐसे लड़के की कहानी जिसके पिता तो हिंदू हैं, लेकिन ये लड़का कई बार मुस्लिम वेशभूषा में आता जाता दिखाई देता है, क्योंकि वो एक मुस्लिम वेश्या की संतान है और माँ के पास जाते वक्त मुस्लिम बन जाता है। या फिर एक ऐसी वेश्या जिसने एक रईस आदमी की सारी धन दौलत हड़प कर उसे दर दर भटकाया और आखिर में तेजाब डालकर मार डाला। या खिलखिलाते फुसफुसाते दोस्तों के गुच्छे से उड़ती ये बात कि एक वेश्या ही प्यार करना जानती है, घर वाली नहीं। उनकी इस दुनिया में कभी वेश्या प्यार की एक खूबसूरत परी थी तो कभी अपनी खूबसूरती से सम्मोहित कर देने वाली हिंसक और चालबाज जादूगरनी। तब तक लेखक के लिए वेश्याओं का ये संसार अनेक रहस्यों से भरा हुआ था। ये रहस्यमयी दुनिया अमृतलाल नागर के सामने तब खुलनी शुरू हुई जब उन्होंने मुंबई में रहना शुरू किया। फ़िल्म डायरेक्टर महेश कौल के साथ। अमृतलाल नागर फ़िल्म लेखन कर रहे थे और महेश कौल फ़िल्म डायरेक्शन। अचानक कुछ ऐसा हुआ कि दोनों की ज़िंदगी बदल गई। फ़िल्म के निर्माता और फ़िल्म के एक सेठ जी के बीच में एक वेश्या की ही वजह से कुछ अनबन हो गई और फ़िल्म का काम रुक गया। दोनों बेरोजगारी की दहलीज पर थे। फ़िल्म का निर्माता कुछ कुछ तनख्वाह तो दे रहा था, लेकिन वो काफ़ी नहीं थी। दोनों पूरा खाना नहीं खा पा रहे थे। दिन में एक डबल रोटी से ही काम चलाना थोड़ी थोड़ी चाय ले लेना, सिगरेट पी लेना। अमृतलाल नागर लिखते हैं कि महेश कौल और अमृतलाल नागर अपनी सुरती की तलब मिटाने के लिए दीवार का चूना खुरच खुरच कर इस्तेमाल किया करते थे। ऐसे में उसी मकान में एक और किराएदार परिवार रहने आता है, जो गोवा से आया है। इस परिवार में बच्चा और उसके माता पिता हैं। बच्चे का पिता अपने परिवार को मुंबई इसलिए लेकर आया है कि कोई ढंग का काम मिल जाएगा, नौकरी ढूंढ लेगा और ज़िंदगी ठीक ठाक बसर हो जाएगी। काफ़ी दिनों की मशक्कत के बावजूद बच्चे के पिता को कोई नौकरी मिलती नहीं। अचानक एक दिन पिता नौकरी ढूँढने के लिए कुछ यूँ निकलता है कि बहुत दिनों तक घर वापस ही नहीं आता। बच्चा यानी लूलू और उसकी माँ भूखों मर रहे हैं। ऐसे में उस बच्चे का एकमात्र सहारा बनते हैं अमृतलाल नागर और महेश कौल। एक तो खुद ही गरीबी की हालत, दूसरा वो बच्चा, जिसके बारे में अमृतलाल नागर लिखते हैं कि एक तो यूँ ही मियाँ मंगते हो रहे थे और ऊपर से दरवेश भी आकर खड़े हो गए। खैर, काफ़ी दिनों बाद बच्चे का पिता लौटकर आता है अपने साथ एक अजनबी को लेकर।
अंदर जाता है, लेकिन बाहर वापस आते हुए दिखते हैं लूलू और उसका पिता। वो अजनबी और लूलू की मां कमरे के अंदर ही रह गए थे। जी हां, धंधा शुरू हो चुका था। इस घटना से अमृतलाल नागर और महेश कौल के दिलों पर बहुत गहरा आघात लगा। जब लूलू की मां धंधा कर रही होती थी तो लूलू बेचारा बाहर होता था और उसका पिता भी कहीं बाहर। एक बार फिर से अमृतलाल नागर और महेश कौल के सिर पर ही लूलू की जिम्मेदारी पड़ी। इतनी ज्यादा मानसिक प्रताड़ना और गरीबी न झेल पाने के कारण दोनों ने यह निर्णय लिया कि यह घर छोड़ दिया जाए। उनके घर छोड़ने से पहले लूलू की मां ने अमृतलाल नागर और महेश कौल से सिर्फ एक सवाल किया, अभी लूलू का क्या होगा? अमृतलाल नागर को इस सवाल ने अंदर तक हिला कर रख दिया। यह सवाल सिर्फ उनसे नहीं, हमारे पूरे समाज से पूछा जा रहा था। लेकिन अमृतलाल नागर की यह बेचैनी लूलू की मां के प्रकरण पर रुकी नहीं। इससे भी ज्यादा विचलित करने वाली कहानी है बद्र मुनीर की। बद्र मुनीर लखनऊ की कुछ नामी गिरामी वेश्याओं में से थी, जिसको बचपन में शादी के बहाने धोखे से लखनऊ के चौक इलाके में लाया गया था। लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि गाने बजाने में उसकी रुचि ज्यादा रही और बड़ी होकर वो एक बहुत मशहूर गायिका बन गई। वो अपने कोठे में भी संगीत प्रेमियों को ही दावत दिया करती थी, आशिकों से दूरी बनाकर रखती थी। यहां तक कि अमृतलाल नागर के मन में भी बद्र मुनीर के लिए बहुत आदर था। अचानक बद्र मुनीर को कोई बीमारी लगी जिसकी वजह से उसे कोठे से निकाल दिया गया, क्योंकि अब वो पैसे की मशीन रह नहीं गई थी। अब वो क्या करे, अपना पेट तो पालना ही है। जिस गंदे संदे टाल में रहती थी वहां का किराया भी देना है, जो कर्ज लिया है वो भी चुकाना है। आखिरकार एक अच्छी खासी गायिका जिस्म फरोशी के धंधे की तरफ ठेल दी गई, एक सेक्स वर्कर बन गई। दिन भर वो मशीन चलती रही और शरीर ने अपने आप को अनेक संक्रामक बीमारियों का घर बना लिया। अंत में हालत इतनी ज्यादा बिगड़ी कि बद्र मुनीर बिस्तर से नहीं उठ पाई और आखिरकार उसे अमृतलाल नागर से ही पैसों की मदद मांगनी पड़ी। अमृतलाल नागर ने उसकी पैसों से तो मदद कर दी, लेकिन वो उसकी जिंदगी नहीं बचा पाए। अमृतलाल नागर ने इस किताब में लिखा है कि कैसे वो आखिरी बार बद्र मुनीर की लाश को वहां देखने गए। सुनिए, मैंने एक बार लाश देखनी चाहिए। अपने टाट छप्पर के रंग महल में जमीन पर बद्र मुनीर की लाश ढकी रखी थी। मेरे मुंह से बेसाख्ता चीख निकल गई। आधा दाहिना गाल, नीचे का आधा होंठ, ऊपर का पूरा होंठ नाक के नक्सोरों तक तीन दिन में झड़कर गायब हो चुका था।
अंदर के भूत जैसे दांत और भयानक मुखाकृति देखकर मुझे चक्कर आने लगा। पाँव लड़खड़ाने लगे। उसके बाद चाहने पर भी महीनों तक वो चेहरा भूल न सका। अमृतलाल नागर पर बद्रे मुनीर और लूलू की माँ के प्रकरण ने इतना गहरा आघात किया कि उन्होंने इस पूरी समस्या की जड़ तक पहुँचने की ठानी। किताब की खास बात ही यह है कि इसमें लेखक सिर्फ़ एक तटस्थ शोधकर्ता ही नहीं है, एक जज्बाती इंसान भी है, जो वेश्या प्रेमियों और वेश्याओं की बिखरती ज़िंदगी से परेशान हो रहा है। वो शातिर वेश्याओं के जाल में फंसकर तिल तिल मर रहे आदमियों के हश्र पर दुखी है तो बद्र मुनीर और लूलू की माँ जैसी औरतों के लिए भी पिघल रहा है। वो सिर्फ़ वेश्या जीवन की बारीकियाँ हमारे सामने नहीं ला रहा, बल्कि तह दर तह गहराई में जा रहा है, इस समस्या की जड़ तक। समस्या की जड़ में नागर जी को परस्त्री के प्रति काम भावना दिख रही है, जो हमारे लोकगीतों में, हमारी कहानियों में, परिवारों में, दफ्तरों में और यहाँ तक कि धर्म की छेनी से गढ़ी हमारी सामाजिक संस्थाओं में भी है। और इसकी कई दुर्लभ मिसालें इस किताब में मौजूद हैं। कई मिसालें देकर नागर जी बताते हैं कि औरत को सिर्फ़ मन बहलाने की चीज़ समझना कोई नई बात नहीं है। मालाबार के नायरों की बेटियाँ वहाँ के नंबूदरी ब्राह्मणों की भोग संपत्ति मानी जाती थीं। रजस्वला होने पर बड़ी धूमधाम से तीर्थ कुंडों में इन्हें स्नान कराया जाता था। यह पता लगने पर नंबूदरी ब्राह्मण इन लड़कियों से संबंध बनाते थे। गौरतलब है कि यह संबंध सिर्फ़ शारीरिक होता था, शादी नहीं की जाती थी। बच्चा होता था तो नंबूदरी ब्राह्मण उसे छूते भी नहीं थे। नागर जी बताते हैं कि कुमाऊं गढ़वाल क्षेत्र में भी कुछ जातियों में अपनी लड़कियों से पेशा कराने का चलन था और हिमाचल की भी कुछ जातियों में पत्नियों की खरीद फरोख्त के साथ साथ लड़कियाँ मेलों तक में बिकती थीं। किताब में अलग अलग जगहों पर नागर जी इस मामले में हमारे शास्त्रों के पन्ने भी खुलवाते हैं। जैसे कौटिल्य के अर्थशास्त्र में संपन्न प्रजाजनों के लिए गणिका की अनिवार्यता पर ज़िक्र। गणिकाओं के लिए एक विशेष सरकारी विभाग बनाया जाता था। अर्थशास्त्र में गणिकाध्यक्ष के लिए यह आदेश है कि वो सुंदर, जवान और कला निपुण युवतियों को एक हज़ार पणम के वार्षिक वेतन पर गणिका नियुक्त करे।
गणिका मंगलामुखी होती थी, प्रातःकाल उसका मुँह देखना शुभ माना जाता था। ऐसे ही कामसूत्र के वैश्विक अधिकरण में महर्षि वात्स्यायन ने वेश्याओं पर कृपा करके उनके हित की कई बातें लिखी हैं, जैसे अलुब्धताम च ख्यापयेत्तस्य निदर्शनार्थम, यानी अपने प्रेमानुराग को सच्चा सिद्ध करने के लिए वेश्या निर्लोभपने का दिखावा अवश्य करे और न चानुपायेनार्थान साधये दायत्ति संरक्षणार्थम, यानी अपने प्रभाव को कायम रखने के लिए धन तरकीबों से ही सूते। दत्तकाचार्य भी वेश्याओं को बता गए हैं कि किस तरह के पुरुषों को फंसाया जाना चाहिए। वो बता गए हैं कि खुशामद चाहने वाला मूर्ख, अपने को पुरुष सिद्ध करने की इच्छा रखने वाला नपुंसक, धनी माँ बाप का इकलौता लाडला, ढोंगी महंत और अपनी वेश्यागामिता को छुपाकर रखने वाले दंभी जन अधिक पैसा दे सकते हैं। कामसूत्र तो यहाँ तक बताता है कि किन जातियों की स्त्रियों को आसानी से भोग की सामग्री बनाया जा सकता है। कुल मिलाकर अमृतलाल नागर ये बताना चाहते हैं कि विभिन्न सामाजिक परंपराओं के चलते इस देश में काम जीवन में उच्छृंखलता अनिवार्य रूप से आ गई। लेखक का मानना है कि गणिका या वेश्या इन्हीं काम परिस्थितियों की कलात्मक सृष्टि है। इस किताब का लेखक ऐसा नहीं है जो अपने आरामदेह कमरे में बैठकर सिर्फ सामाजिक, ऐतिहासिक और धार्मिक अध्ययन करता रहे। नागर जी अपने इस आरामदेह कमरे से बाहर निकलते हैं और शुरू करते हैं फील्ड वर्क। इसका किस्सा भी बड़ा मज़ेदार है। नागर जी की पत्नी प्रतिभा जी ने अपने मित्रों के साथ मिलकर एक महिला उद्योग केंद्र खोला। अचानक उसमें एक दिन एक महिला आती है संगीत शिक्षिका बनने का आवेदन लेकर। बाद में पता चलता है कि वो महिला तो तवायफ वर्ग से आई है। चिंता का विषय है, समस्या की बात है, समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे। लेकिन बहुत विचार विमर्श के बाद आखिरकार सोफिया बेगम को संगीत शिक्षिका के रूप में नियुक्त कर लिया जाता है। अमृतलाल नागर को इसमें अवसर दिखता है। वो सोफिया बेगम के जरिए बहुत सारी तवायफों का इंटरव्यू लेते हैं, जो बहुत ही रोचक है, मजेदार है और इस किताब की अद्भुत then है। जब अमृतलाल नागर को एक सवाल पूछते हैं तो सारी तवायफें एक साथ जवाब देना शुरू कर देती हैं, जैसे अपने जिंदगी भर की भड़ास बस उस एक पल में निकाल देना चाहती हूँ। कुछ नई उम्र की लड़कियाँ भी आई हैं जिनकी आदत हो चुकी है सामने दिखने वाले किसी भी मर्द को अपनी ओर खींचना।
तो अमृतलाल नागर एक लड़की से कहते हैं कि बेटा जब तुमसे सवाल पूछूँ तो ज़रा सीधे बैठे रहना, मैं तुम्हें देख रहा हूँ तुम क्या कर रही हो। वो लड़की शर्मा जाती है। तो इस तरीके के दृश्य भी हैं जिनको पढ़कर आपको मज़ा आएगा। खैर, जब बात कुछ तरतीब पकड़ती है तो बहुत अद्भुत जानकारी इस बातचीत से निकलकर सामने आती है, जैसे कि डेरेदार तवायफों और कस्बियों का अंतर। कस्बियों को तो थोड़ा बहुत नाचना गाना सिखाया जाता है, बस वो अपनी सुंदरता के जाल में मर्दों को फंसाती हैं। लेकिन डेरेदार तवायफ हैं, यानी जिनका इंटरव्यू अमृतलाल नागर ले रहे हैं, उनको इल्म मजलिसी सिखाया जाता है, यानी मजलिस में या सभा में उठने बैठने का तरीका, बोलने चालने का तरीका। उसके बाद उन्हें शायरी सिखाई जाती है, नृत्य और संगीत में तो पारंगत बनाया ही जाता है। उसके बाद घुड़सवारी सिखाई जाती है, यहाँ तक कि शतरंज खेलना भी सिखाया जाता है। अब सोचिए, खूबसूरत जवान औरत जब इन सारी विद्याओं को ग्रहण करके निकलती है तो क्या बन के निकलती होगी? और अगर रईस का दिल उस पर आ गया तो बस जिंदगी भर उस रईस की होकर रह गई। वो रईस उससे शारीरिक संबंध भी बनाएगा और जब वो ऐसा कर लेगा तो तवायफ की नाक में डली हुई नथ उतार कर उसकी नाक में कील पहना देगा, जो उस चीज़ की पहचान होगी। इस रस्म को नथ उतारना कहा जाता था। इस तरीके की बहुत सारी जानकारियाँ इस किताब में हैं। इन रईसों से तवायफों के जो बच्चे पैदा होते हैं, अमृतलाल नागर इस किताब में लिखते हैं और तवायफें उनको बता रही हैं कि वो बच्चे हमारे समाज में मौजूद हैं और कई बच्चे उसमें से डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर, हकीम, शायर, डिप्टी कलेक्टर तक बन चुके हैं। लड़कियाँ भी बीए, एमए, बीएड करके मास्टरनियाँ बन गई हैं स्कूलों में और यहाँ तक कि एक लड़की तो प्रिंसिपल तक बनी है। लेकिन बस ये बच्चे अपनी माओं को माँ नहीं कह सकते और न इनकी माएँ अपने बच्चों को बच्चे, क्योंकि समाज का एक डर है। फिर बात आती है दफा आठ की, जो उन दिनों लखनऊ में लगाई गई, जिन दिनों नागर जी तवायफों का इंटरव्यू ले रहे हैं। दफा आठ का मतलब है तवायफों के पेशे पर कुछ तरह की पाबंदियाँ लगाना, जैसे छज्जे पर नहीं बैठना है, आते जाते लोगों को इशारे नहीं करने हैं, झांकना नहीं है। तो अब इन डेरेदार तवायफों ने अपने घरों के खिड़की दरवाज़ों पर चिक डाल ली हैं और अपने दरवाज़ों पर एक साइन बोर्ड लगा दिया है, डांसर एंड सिंगर, जिससे ये जाहिर हो सके कि ये जिस्म फरोश नहीं है, ये डांसर एंड सिंगर हैं। लेकिन इनकी देखा देखी कस्बियों ने भी अपने दरवाजों पर डांसर एंड सिंगर का साइन बोर्ड लगा लिया है, जिससे इन दोनों में फर्क करना बड़ा मुश्किल हो गया है। जिस्म फरोशी के शक में पुलिस ने इनके घरों पे छापे तक मारे और अस्सी अस्सी पिचासी पिचासी साल की बुढ़ियाओं को, डेरेदार तवायफों को जेल में भर दिया गया, नवजात शिशुओं की माओं को जेल में भर दिया गया, गर्भवती महिलाओं को जेल में डाल दिया गया। इन सब चीज़ों से ये बहुत परेशान है। एक और ख़ास चीज़ जिससे लगभग सारी तवायफें परेशान हैं वो ये कि इनके काम के घंटे दफ़ा आठ लगने के बाद घटा दिए गए हैं।
जो कि पहले रात साढ़े आठ से बारह बजे तक होते थे। बारह एक बजे तक तो इनका कहना है होना ही चाहिए, लेकिन अब वो घटाकर साढ़े आठ से ग्यारह कर दिया गया है। अब तवायफें कह रही हैं कि नागर जी बताइए हम क्या करें, एक डेढ़ घंटा तो मुजरे की तैयारी में ही लगता है, अब बाकी के बचे एक दो घंटे में हम क्या तो मुजरा करें और क्या कमाएँ। खैर, इन सारी परेशानियों को दरकिनार करके अब ये तवायफें बात करना शुरू करती हैं अपने ज़माने की, उन डेरेदार तवायफों के बारे में जो हिंदू भी होती थी, मुसलमान भी होती थी, सबके अपने अपने गोत्र, कौम और निकास होते थे। अब जैसे एक तवायफ का कौम है कंचन, गोत्र है गुजर और निकास है मियाँवाला पंजाब। इसी तरह से सारी तवायफों का कैटेगराइजेशन किया जाता था। जात पात यहाँ भी थी। कई डेरेदार तवायफें नागर जी से बात करते वक्त बड़े गुरूर से बता रही हैं कि हम निचली जाति वालों के यहाँ मुजरा करने नहीं जाते, भले ही वहाँ पैसा ज़्यादा मिल जाए। तो इस तरीके की बातें भी इस बातचीत में मौजूद हैं जो मज़ेदार हैं। ये तवायफें अब बात करना शुरू करती हैं अपने ज़माने की मशहूर तवायफों के बारे में, जिन्होंने भारतीय नृत्य और संगीत का दुनिया भर में डंका बजाया और खालिस कलाकार की तरह ही दुनिया के सामने आई। और इन तवायफों से जुड़े बहुत रोचक किस्से हैं। अब वो चाहे गौहर जान और बेनज़ीर का किस्सा हो या जमीलन और शमीम बानो का किस्सा हो, ये पढ़कर आपको मज़ा आएगा। ज़िंदगी भर हिंदुस्तानी संगीत की सेवा करने वाली ऐसी गायिकाओं से अमृतलाल नागर मिलते हैं, जिसका ब्यौरा इस किताब में बड़े खूबसूरत तरीके से दर्ज है, जैसे पद्मश्री सिद्धेश्वरी देवी। सिद्धेश्वरी देवी के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो मालूम चलेगा कि दादरा, कजरी, ठुमरी, चैती जैसी तमाम विधाओं में उन्होंने महारत हासिल की थी और दुनिया भर का दिल जीता था। आपको पढ़ने को मिलेगा कि महाराजा दरभंगा कभी-कभी रात को नौका विहार किया करते थे और सिद्धेश्वरी देवी रात रात भर उस नौका विहार में गाया करती थीं और पूरे ज़माने का दिल जीतती थीं। नागर जी से बात करते वक्त सिद्धेश्वरी देवी पुराने ज़माने की तवायफ़ों को याद कर रही हैं और बहुत भावुक हो रही हैं, जैसे गौहर जान, नूरजहां, बेनज़ीर, अच्छन बाई, मुन्नी बाई, बड़ी मोती बाई, विद्याधरी देवी वगैरह वगैरह। वो कुछ बड़े लोगों को भी याद कर रही हैं, जैसे उस्ताद नज़ीर खान, जिन्होंने अपने ज़माने में बड़ी उम्दा, खूबसूरत, वेल मेंटेन्ड संगीत लाइब्रेरी बनाई थी। सिद्धेश्वरी देवी ही इसके बाद अमृतलाल नागर को विद्याधरी देवी से मिलवाने गई हैं। विद्याधरी देवी एक छोटे से गाँव में किसी टूटे फूटे से मकान में रह रही हैं, अपनी सारी शान और शौकत शोहरत को छोड़कर। नागर जी के हाल पूछने पर कह रही हैं कि दुनिया में मैंने सबको रिझाया, जिंदगी भर रिझाया, अब मैं राम को रिझाने में लगी हूं। ये राम रीझ जाएँ तो मेरी बिगड़ी बन जाए।
इसके बाद अमृतलाल नागर रुकते नहीं हैं, वो मुलाकात करने जाते हैं गुमनाम ज़िंदगी जी रही बड़ी मोतीबाई से। सिद्धेश्वरी देवी ने अपने ज़माने में खूब शोहरत कमाई, पद्मश्री बनी। विद्याधरी देवी ने भी सारी शान शौकत शोहरत कमाने के बाद वो सब छोड़कर एक गुमनाम सी ज़िंदगी बिताई, लेकिन वो उसमें संतुष्ट थीं, खुश थीं। बड़ी मोतीबाई का मामला थोड़ा सा अलग था। वो काफ़ी बीमार रहने लगी थी। एक बार लकवा भी मार गया था। पैसे की बड़ी मुश्किल थी, अकेली रहती थी। तो उन्होंने सोचा क्यों ना रेडियो में काम करके कुछ खर्चा निकाल लिया जाए। अब जिस बड़ी मोतीबाई ने बड़े बड़े महाराजाओं के सामने गाना गाया, दुनिया भर को दीवाना बनाया, उसके लिए रेडियो क्या चीज़ है? तो बस बड़ी मोतीबाई उठी, रेडियो में ऑडिशन देने गई और वहाँ फेल हो गई। इससे बड़ी मोतीबाई के दिल पर बहुत गहरा आघात लगा। वो नागर जी से कहती हैं कि साहब, मैं सोचती हूँ कि अब ये गाना बजाना छोड़ दूँ, लेकिन ज़िंदगी भर जिस गाने बजाने के लिए इतनी मेहनत की, मार खाई, उसको कैसे भूलूं साहब? अमृतलाल नागर को बड़ी मोतीबाई की ये दशा देखकर बहुत दुख है। किताब में ऐसी कई तवायफ़ों का ज़िक्र है जो गायिका बनने की कोशिश कर रही हैं, सम्मान कमाना चाह रही हैं, लेकिन मुँह के सामने रखे बड़े से माइक और नए ज़माने की म्यूजिकल नोटेशन से घबरा जाती हैं और ऑडिशंस में फेल हो जाती हैं। इसके बाद अमृतलाल नागर जाते हैं बनारस, वहाँ के कुछ पुराने लोगों से मिलने, विद्वानों से मिलने, जिन्होंने तवायफ़ों की महफिलें देखी हैं, उनकी साज सजावट देखी है, उनके मुजरे की तैयारियाँ देखी हैं, यहाँ तक कि भांडों और तवायफ़ों की नोकझोंक का भी जिक्र है। अब जैसे एक बार नाचते नाचते तवायफ़ का रुमाल गिर गया तो भांड ने कहा, हुजूर देखिए बाई जी ने अंडा दिया। चट से तवायफ ने जवाब दिया, हुजूर देखिए तो अंडा तो पलकर बोलने भी लगा। या फिर वो शेर जो अकबर इलाहाबादी ने गौहर जान के लिए लिखा था, आज अकबर कौन है दुनिया में गौहर के सिवा, सब खुदा ने दे रखा है एक शौहर के सिवा। या फिर बनारस के आदि विश्वेश्वर मंदिर का जिक्र, जहाँ हर सोमवार सुबह सुबह तवायफें दर्शन करने आती थीं। इस वजह से आदि विश्वेश्वर को बनारस में लोगों ने एक ऐसा नाम दिया था जो मैं इस चैनल पर कतई नहीं ले सकता, लेकिन अगर आप किताब पढ़ेंगे तो आपको ये नाम जानकर बहुत आश्चर्य होगा। अमृतलाल नागर ने इस किताब को इतनी खूबसूरती से लिखा है, मेरा मन कर रहा है कि मैं वो सारी की सारी किताब यहाँ पढ़कर सुना दूँ। उस वक्त गूगल नहीं था, इंटरनेट ही नहीं था, फिर भी अमृतलाल नागर ने इतने सारे तथ्यों को जोड़कर, तवायफ़ों के अलग अलग डायमेंशंस दिखाकर, पुरानी नई सारी कहानियाँ, परिस्थितियाँ जोड़कर ये किताब हमारे सामने लाकर रखी है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप ये किताब खरीदें और अमृतलाल नागर की मेहनत के साथ न्याय करें।